दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि SBI Yono App का यूज करके हम mutual fund में investment किस प्रकार से कर सकते हैं यानि कि हम SBI Yono के दुवरा जो है SIP या लमसम में invest किस प्रकार से कर सकते हैं तो दोस्तों ये बहुत ही easy तरीका है आप सिर्फ 5 ही मिनट में जो है अपनी SBI Yono App का यूज करके और जो SBI के mutual fund है उनमें बड़ी ही आसानी से आप जो है invest कर सकते हो तो अगर आप भी SIP या लमसम में invest करने के इच्चुक है तो वीडियो को सुरू से लेके लाश तक जरूर देखें वो वीडियो में बताये हुए procedure को follow करते हुए आप भी easily जो है investment करें तो इसके लिए आप बने रहे हैं आपके अपने YouTube चेनल टेक या दो के साथ SBI Yono app के दौरा mutual fund में investment करने के लिए आपको सबसे पहले आपकी जो Yono SBI की app है आपको सबसे पहले app को open कर लेना है तो मैं जो मेरी SBI Yono की app है मैं app को open कर लेता हूँ और इसमें जो भी आपने जो है सबसे पहले आपको इसमें login हो जाना है तो सबसे पहले login वाड़े option पर click कर देना है mpin set कर रखा तो mpin या फिर आपने अगर कोई user id password set कर रखा है तो user id या password डाल के आप सबसे पहले sbio no app में enter हो जाना है तो मैंने mpin set कर रखा है तो मैं mpin डाल देता हूँ जैसे मैं mpin डालूँगा जो है home page इस तरह से app का इस तरह से आपके सामने खुल के show हो जाएगा अभी हमारे को investment का option है जहांपर मैंने round circle किया है investment के option के उपर click कर देना है तो जैसे ही मैं investment के option के उपर click करूँगा click करते ही ज in insurance का तो इसके दोरा आप जो है insurance में अगर आप कीसी insurance लेना चाते हो तो इसमें जाके insurance भी ले सकते हो ठरड़ है my cards का, Nhash my credit card का kredit card से related आप apply करना चाते हो तो इसके दोरा credit card भी आप apply कर सकते हो अभी जो हमारा main है वह है investment तो माई investment के option के पर किलिक कर देता हूँ, तो जैसे मैं my investment के option पर किलिक करूँगा, किलिक करते ही मेरेको जो है invest in MAP, यानि investment in mutual fund के option का तो ये option मिल जाएगा, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर फिर ये 3-4 option मेरे सामने श्यो हो जाएगे, तो इसमें पहला option है intro video on mutual fund and investment, यानि अगर आप video investment करना है mutual fund में, वो video मिल जाएगा, second है view available fund, तो इसमें जाके आप जो है available fund, जो SBI के है, वो देख सकते हो, third है help in investment, आपको किसी भी प्रकार की कोई साहिता की जुरूत है, कुछ समझ में नहीं हा रहा, तो इस option पर किलिक करके, और आपको जो है, आप जो भी है, ओ customer care के साथ आप जो है connect हो जाओगे और पूछ सकते हो, अभी हमारे को investment करने के लिए view available funds के option के ओपर किलिक कर देना है, तो जैसे में view available funds के ओपर किलिक करूँगा, किलिक करते हैं मेरे सामने, जो भी mutual fund है, वो मेरे सामने पूरे के पूरे स्यो हो जाएंगे, तो इसमें all fund, इसके बाद में popular fund, NFO, इसके बाद में equity, hybrid, debit, जितने भी परकार के mutual fund होते हैं, वो पूरे आप जो है, यहाँ पर देख सकते हो, देखके जो है, यहाँ से आप easily, जो भी आप लेना चाहते हो, जो भी आपको अच्छा लगे, उसका आप compare भी कर सकते हो, तो मैंने all funds के ओपर किलिक कर दि कि आप जो है, एक दूसरे से compare करके, जो आपको अच्छा लगे, आप किसी broker से राय ले सकते हो, या फिर आपका अगर कोई personal assistant है, तो उसको भी पूछ के, आपको जो अच्छा लगे, कि किसमें मेरे को investment करना चाहिए, future के लिए, उसके उपर, आप जो है, इसमें बड़ी आस जो भी आपको अच्छा लगे, इसमें return भी दिया हुआ है, तो इस mutual fund ने time period के दोरान कितना return दिया है, वो भी आप देख सकते हो, और minimum investment, यानि minimum आप जो है, इसमें कितना investment कर सकते हो, वो भी इसमें clear दिया हुआ है, तो मैंने जहाँ पर arrow mark किया है, invest ना हुगा, मैं इसमें दिखा देगा, तो अभी आपको सबसे पहले, जो सबसे पहलो है, regular grow या regular dividend, इनमें से आपको select करना है, तो मैं आपको regular grow की ही, जो बताऊंगा कि आप regular grow को ही select करें, regular dividend में क्या होता है, कि जो भी आपका profit होगा, वो आपको मिलता रहेगा, और grow में उसी में add होता रहेगा, चार्ट को आप उपर करके इसका parameter भी देख सकते हो, fund manager कोन है, fund manager की भी आप जो है, पूरी की पूरी information ले सकते हो, कि fund manager कोन है, और जो parameter में है, कि risk कितना है, क्या है, क्या नहीं है, वो भी आप जान सकते हो, current NAV क्या है, 1 year, 3 year, 5 year में इसने कितना return दिया है, देख सकते है, इ तो agree वाले option के उपर में, जैसे ही किलिक करूँगा, किलिक करते ही, जो है, मेरी personal detail और जो भी इसमें save है, वो by default इसमें show कर देगी, तो आप देख सकते हो, सबसे पहले मेरा नाम, इसके बाद में gender, और date of birth, father name, email, mobile number, यह मेरी automatic by default show कर देगी, अभी मेरे page को next कर देना है, जै यह जो है, मेरी by default जो है, SBI account के साथ जो link थी, वो by default इसमें show कर देगी, तो यह आपको फिर भी एक बार check कर लेना है, ध्यान रखने वाली बात है, अगिर आपकी CT, आपकी particular CT इसमें show नहीं करे, तो जो भी आपके state की capital है, उस capital को आपको select कर लेना है, तो मैंने मेरे state की capital को select कर लिया है, और select करने के बाद में, फिर जो है मेरे को next option के उपर, जो next वड़ा option है, इसके उपर click कर देना है, तो फिर मैं next option के उपर click करूंगा, तो other information मेरे सामने कुल के show हो जाएगी, इसको भी आपको फिलब कर देना है, सबसे पहला है occupation, तो occupation में आप क्या काम काज करत हो, तो अगर housewife हो, या public sector, retirement, service, student, other जो भी हो, government sector जो भी हो, आपको select कर लिया, इसके बाद में next option है, text status, text status में आप text status individual हो, या NRI हो, या फिर NRI minor हो, यानि जिस भी text status की category में आप आते हो, वो text status आपको show कर लेना है, थर्ड option है, पोर्टीकल, export person, यानि आप किसी पोर्टीकल परसन तो नहीं है, आप यानि पोर्टीकल आप राजनीती में तो नहीं है, तो मैं राजनीती से बिलोंग नहीं करता हूँ, तो मैंने non कर दिया है, और gross जो है annual income करके, और next option के उपर हमारे को click कर देना है, जैसे मै next option के उपर किलिकरूँगा, फिर इसमें जो है कुछ न कुछ आ जाएगा, जैसे country ओबरत, इंडिया और पलेस ओबरत, आपका जहां जनम हुआ है वो, और नेसलंटी इंडिया, अब next option है, you are a tax residence in any country other than India, यानि आप इंडिया के अलावा भी खहीं tax paid करते हो, अगर आप करते है, तो आपको भी जो भी अगर नहीं करते हो, तो आपको भी नो ही इसमें जो है कर देना है, इसके बाद में सबसे मैं तुबर पूर्ण option है, नो मीनी का, दोस्तों आप नो मीनी इसमें जो है जरूर एड़ करें, क्योंकि आपके साथ में हुदानकास्ता कुछ भी हो जाने हैब फर जो है इस mutual fund का जो भी पैसा है वो आपकी नो मीनी कोहीं मिलेगा, तो नमर ओप नो मीनी एक नो मीनी नेम, जो भी नो मीनी आप नेम जाना चाथे हो, उसके date of birth, relation, आपकी relation नो मीनी क्या है और उसको आप जो है कितना share करना चांते हो, 100 परसेंट करना चाना चाते हो 50 करना चाते हो, 80 करना चाते हो, 70 तो ये आपको नोमीनी इसमें जो है आपको जो भी मदर, फादर या ब्रोदर, सिश्टर, वाइप बच्चे जो भी हो, आप नोमीनी इसमें जो है, जरूर एड करें, नोमीनी एड करने के बाद में, नीचे एक option है, एडरेस सेम, एड इन्वेस्टर तो यानि, नोमीनी का और आपका एडरेस एक ही है क्या, तो मेरा एक ही है फिर भी आप जो है, चेक बोक्स के ओपर चेक कर दे और एक बारी जो है, एडरेस को कंफरम के लिए फिर चेक कर ले, तो वो ही एडरेस जो पीछे शो हुआ था, वो ही एडरेस उसमें सेम जो है, शो हो जाएगा अभी जो है, आमारे को next के option के ओपर आमारे को किलिक कर देना है, तो मैंने next के option पर किलिक कर दिया, किलिक करते ही जो है, अकाउंट नमर जो मेरा है, वो अटोमेटिक मेरे को शो कर देगा, और I have read the agree, ट्रम से condition वाड़ चेक बोक्स के ओपर मेरे को किलिक कर देना है तो मैंने इसको कर दिया, और मैंने इसको सम्मिट कर दिया, जैसे मैं इसको सम्मिट करूँगा फिर जो है, मेरे सामने जो है, मेरी भाई, जो SIP है, देखो, congregation और polio number has been created जो मेरी SIP का polio number जो है, generate होके इसमें शो कर देगा, और आपने जो कौन सा fund select किया है, वो fund भी आपको शो कर देगा, अभी आगे एक procedure के लिए आपको इसमें जो continue का option दे रखा है continue वाड़े option के ओपर किलिक कर देना है तो जैसे मैं continue के option के ओपर किलिक करूँगा फिर मेरे को, जो है type of investment polio number मेरे को शो कर देगा अभी आपको ये पूछ रहा है कि आप इसमें लंसम investment करना चाते हो या फिर SIP investment करना चाते हो लंसम का दोस्तो मतलब है कि एक FD की तरह इसमें एक साथ जो है पैसा investment किया जाता SIP का मतलब है दोस्तो कि हर महीने आप 12,500, 5000 रुपए जो है हर महीने आपके account से debit हो जाएंगे तो जो भी आपको अच्छा लगे अगर आपके पास ज्यादा रुपए हो एक साथ तो आप जो है लंसम करें लंसम भी बहुत अच्छी चीज है या फिर आपके पास अगर महीने के 1000-2000 रुपए investment करना चाते हो हर महीने मंतली करना चाते हो तो जो है SIP वाड़ा option है systematic investment plan वाड़ा option है इसके उपर आप किलिक कर दे तो मैं इसमें जो है SIP करूंगा तो मैं हर महीने कटवाना चाता हूँ तो मैंने SIP को पर किलिक कर दिया जैसे मैंने SIP को पर किलिक किया तो मैंने जो भी plan लिया है उसका नाम आ गया polio number उसकी nav 8% क्या है minimum amount क्या है यानि minimum amount जो minimum मैं इसमें कितने से कितना रुपए कर सकता हूँ इसके बाद में दोस्तों आ गई frequency frequency का मतलब है कि आप इसमें जो है पैसे हर महीना जमा करवाना चाते हो या quarterly तो जैसा आपको अच्छा लगे तो मैंने इसमें मंतली कर लिया है अभी start date और end date यानि आप कब इसको start करना चाते हो और end date तो दोस्तों मैं आपको यहीं कहूँगा कि आप जो अगर SIP लेते हो तो कम से कम 10 साल की अबो ही SIP लो तबी आपको इसमें फाइदा होगा तो इसमें आपको select date कर लेनी है 5, 10, 15, 20, 25, 30 इसमें से आपकी इस तारिक को जो है start date यान इतनी तारिक को जो है मेरी SIP जो है automatic start हो जाईए यानि मेरे account से जो है पैसे हर महिन जो है 10 तारिक के साब से यानि 10 तारिक को मेरे account से पैसे automatic debit हो जाएंगे इसके बाद में next option आ गया end date का यानि end date भी हमारे को फिलप करनी है कि आप जो है end date इसमें क्या लेना चाथते हो तो आप जो है end date जो है इसमें end date की कोई limit नहीं है कितना भी आप जो है 2009 तक जो है इसमें 2099 तक जो है year तक इसमें दिया हुआ है तो आप जो भी आपको अच्छा लगे 10 साल, 20 साल, 25 साल मैं यह होँगा कि 25 कम से कम जो है 10 साल के अभोव SIP ले तभी इसमें जो है आपको अच्छा रिटन मिलेगा जो long term होती है वो इसमें अच्छा रिटन निकाल के देती है तो यह मैंने जो है date select कर लिया आप ही automatic इसमें से हो गया कि number of installment मेरे जो है 925 installment इसमें जो है deposit हो जाएंगे यानि इस time period के दुरान जो है मेरे 925 इसमें investment हो जाएंगे इसके बाद में सबसे मैत्वपूर्ण है amount to investment यानि आप जो है कितने रुपए की SIP जो है करना चाहते हो minimum इसने बता दिया कि minimum जो है कर दे तो मैंने 1500 रुपए फिलप कर दिया है और फिर यह देख सकते हो आप जो है review SIP एक बार आप जो है फिर इसको जो है पूरा का पूरा चेक कर ले कि जो मैंने SIP से related जो information फिलप की है वो सही है या गलत है अगर आपको लगे कि कुछ न कुछ कहीं गडबढ है मैंने mistake कर दी है तो आप back कर दे नहीं जो confirm का button दिया हूँ है confirm का option दिया हूँ है आप जो है confirm कर दे एक बार चेक जरूर करें क्योंकि कहीं कुछ न कुछ mistake न हो जाए तो मैंने जो है पूरा का पूरा ये एक बार रीड कर लिया है आपको भी रीड कर लेना है और नीचे जो term condition का check box दिया हूँ है इसके उपर आपको किलिक करके और जो confirm का option दिया हूँ है ये confirm वाड़े option के उपर आपको किलिक कर देना है तो जैसे ही मैं confirm वाड़े option के उपर किलिक करूँगा किलिक करते ही जो है मेरी SIP जो है generate हो जाएगी generate होने से पहले जो मेरा इसमें registered mobile number है उसके उपर एक OTP आएगी तो यह जो है मेरी OTP आ गई है यह OTP आपको six digit की OTP आएगी यह OTP आपको जो है इंटर कर देना है और OTP को इंटर करने के बाद में आपको जो submit का option दिया हुआ है submit वाड़े option के उपर किलिक कर देना है जैसे ही मैं submit वाड़े option के उपर किलिक करूँगा किलिक करते ही जो है मेरी SIP जो है open हो जाएगी तो दोस्तो इस तरह से जो है हम SBI UNO app के दोरा बड़ी ही easily जो है अपने mobile phone के दोरा और घर बेटे ही जो है SIP कौल सकते हैं तो आप देख सकते हो मेरा transaction reference number और मेरे कि नितारीकों SIP टाइम यूंगों गरा सब कुछ आ गया है तो इस तरह से दोस्तों आप बड़ी easily जो है SIP कर सकते हो मैं दोस्तों आपको यही खाऊंगा कि आप छोटी SIP लो परन्तु long period के लिए SIP जरूर ले इसमें आपको बहुत ही अच्छा रिटन मिलेगा और कम से कम कम से कम future के लिए एक या दो SIP आप जरूर करें आपको SIP किसी की भी company की अच्छी लगते हो उसमें आप इन्वेस्ट करें परन्तु इन्वेस्ट जरूर करें SIP के रिगार्डिंग आप किसी भी प्रकार की क्यूरी हो कमेंट बोक्स में जरूर लिखें वीडियो देखने के लिए अगें थिंक